हाँ तो मेरे हीरो, क्या हाल चाल? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस video में मैं आपको बताने वाला हूं ncert ganit class 10th है ना, मैथ का अध्याय 2, जिसका नाम है बहुपद। और बहुपद के अंतर्गत जो prashnawali 2.2 आता है, इसके पहला का हम छठा प्रश्न सॉल्व करने वाले हैं। इससे पीछे जितने भी सारे प्रश्न हैं उन सभी को हम सॉल्व कर चुके हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। सर हम क्या करेंगे, क्वेश्चन का हेडिंग लाइन पढ़ते हैं। निम्न द्विघात बहुपदों के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए, ऐसा कहा जा रहा है। बड़ा सिंपल है। हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको गुणनखंड विधि से शून्य ज्ञात कर लेंगे। तो फर्स्ट इंटू लास्ट गुना करो, थ्री एक्स स्क्वायर में माइनस चार से गुना करेंगे तो माइनस के बारह एक्स स्क्वायर हो जाएंगे, है ना। अब माइनस के बारह एक्स स्क्वायर हो जाएंगे तो अच्छी बात है ना। अब यहां से क्या कर सकते हैं, <clears throat> अब यहां से ये करना है कि हम्म, जो करना है करो ना सर। अरे फ्रीज नहीं ना हुआ कैमरा, ठीक है कटने दो। अब देखो माइनस बारह को इस तरह तोड़ो कि जोड़ने या घटाने पर हम क्या करते हैं कि माइनस के एक्स पुर जाए और गुना करने पर माइनस के बारह एक्स स्क्वायर पूरे। तो तीन चौके बारह, सिंपल सी बात है, तीन में और चार में टूटेगा। तो तीन एक्स स्क्वायर माइनस के चार एक्स और प्लस के तीन एक्स जोड़ो, चार एक्स में से तीन गो एक्स घटेगा तो माइनस के एगो एक्स बचेगा। माइनस के चार एक्स और प्लस के तीन एक्स में गुना करेंगे तो माइनस के बारह एक्स स्क्वायर हो जाएगा। माइनस के चार तो चार बराबर में जीरो रखो क्योंकि शून्य ज्ञात करना है। अब इसमें कॉमन क्या नजर आएंगे, इसमें एक्स कॉमन नजर आएंगे तो ये तीन और माइनस की हो जाएंगे, नहीं तीन नहीं रे, एक्स कॉमन लेने का मतलब हुआ कि एक्स से इसमें भाग दो, भाग देंगे तो एक एक्स तो बच ही जाएगा ना, माइनस के एक से चार एक्स में भाग देंगे तो केवल चार बचेगा, प्लस के इसमें कुछ कॉमन नहीं है तो एक कॉमन तो आ ही जाएगा, तो तीन एक्स और माइनस की हो जाएंगे चार। अच्छी बात है, ये आ गया और बराबर में जीरो। इन ये देखो जब भी ये दोनों सेम आ जाए तो समझ जाना गुणनखंड सही है। इन दोनों में से एक निकाल लो, तीन एक्स माइनस के चार हमने निकाल लिया और इधर क्या है एक्स प्लस में वन <clears throat> हमने निकाल लिया। ठीक है, अब यहां से क्या करेंगे सर, ये आ गया तो अच्छी बात है ना, चलो ठीक है बढ़िया है। अब देखो थ्री एक्स माइनस के चार हो गया और एक्स प्लस के वन हो गया है ना, बराबर में जीरो रखो, इसके भी बराबर जीरो, इसके भी बराबर जीरो, थ्री एक्स माइनस के चार बराबर में जीरो और इसके भी बराबर जीरो, एक्स प्लस के वन बराबर में जीरो। अब यहां से क्या करेंगे, थ्री एक्स बराबर क्या होगा, माइनस के चार प्लस का ही हो जाएगा चार, इसलिए हम क्या करेंगे एक्स बराबर क्या हो जाएगा चार हो जाएगा प्लस का, तो तीन गुना में है तो ये हो जाएगा बट्टा में।
है ना, चार बट्टा तीन हो जाएगा, x बराबर चार बट्टा तीन। इधर क्या होगा, x बराबर हो जाएगा प्लस का एक, इधर आएगा माइनस का एक। तो एक को अल्फा मान लो और एक को बीटा मान लो। अब यहाँ पे कर दो जांच लेबोरेटरी में, है ना। तो लेबोरेटरी सिस्टम हमारे पास क्या है, वह अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बाई ए। इस पर जांच करेंगे। अल्फा का मान देख सकते हो चार बट्टा तीन है, अब प्लस में बीटा का मान क्या है, माइनस का एक है, अच्छी बात है। माइनस बी बाई ए, तो बी की वैल्यू क्या है, माइनस के एक से उसमें एक छिपा रहता है, मतलब ये पहले से माइनस और माइनस का एक ले लो, और बटा में ए की वैल्यू क्या है, तीन है तो तीन, मतलब एक बटा तीन प्लस का होगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसके नीचे एक छिपा रहता है, तीन ले लो एलसीएम, तो ये हो जाएगा चार और प्लस माइनस माइनस का ये हो जाएंगे हमारे पास तीन, बराबर में माइनस माइनस प्लस का एक बट्टा तीन। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं सर, चार में से तीन जाएगा तो एक, चार में से तीन जाएगा तो एक और बटा में तीन बराबर क्या होगा, एक बटा तीन, है ना। मैंने एक बटा तीन लिख दिया, एक बटा तीन बराबर एक बटा तीन। अब कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई। तो ये हो गया प्रूव, है ना, क्या हो गया, प्रूव, प्रूव हो गया मतलब जांच सफल हो गया। अब एक और जांच है, ये बीसीजी का जांच था, है ना, और जांच करते हैं, ठीक है। अब अल्फा प्लस बीटा हो गया, अब अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, सी बाई ए होता है, है ना। अब अल्फा का मान क्या है सर, अल्फा जो है वो देख लो ना सर, अल्फा का मान यही चार बटा में तीन और गुना में बी बीटा का मान क्या माइनस के एक बराबर सी बाई ए, तो सी की वैल्यू है माइनस के चार और ए का मान क्या है तीन, ये हो गया, दोनों तो बराबर हो ही गया। चार में माइनस एक से गुना करेंगे तो माइनस चार बटा में तीन बराबर माइनस के चार और बटा में तीन, ये हो जाएंगे। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत। तो ये जांच सफल हुआ। इसी के साथ है ना ये हमारा क्या होता है सर जी, ये प्रश्न समाप्त होता है। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना तो गूगल में सर्च कर लेना Pankaj study centre dot com, वहां पे जाकर के ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों, लव यू, टेक केयर।